So recently, बहुत सारे ब्रैंडस उनकी अलग-अलग टाप की इंटरेस्टिंग-इंटरेस्टिंग स्मार्टोच इस लॉंज कर रहे हैं So ऐसी ही और एक स्मार्टोच फायर बुल्ट ने भी लॉंज की है जूकि है फायर बुल्ट के सेक्स वॉच दोस्तो आज किसी वीडियो में हम इसी स्मार्टोच को डीटेल में एक्सप्लोर करने वाले हैं जानें किसके स्पेसिफिकिशन कैस की प्राइज है किसके बेस्ट फीजर से और ये स्मार्टोच को भाई करने चाहे फिर नहीं इसके बारे में भी बात करेंगे सो चलिए आज की इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं बीना किसी तरी के सो पच्टफॉब बात करें इस स्मार्टोच के डिजाइन के तब को बहुत भी बढ़ीः डिजाइन देखने मिलता है ये स्मार्टोच दो डिजाइन में अवेलेबल है इस smart watch को आप एक normal watch की तरह भी यूज़ कर सकते हैं इस साथ इस smart watch के साथ इस type की जो cases आते हैं उसके अंदर डाल के आप इस smart watch को rugged watch के अंदर भी convert कर सकते हैं जो की overall बहुत ही अच्छी बात है अगर आप एक rugged watch यूज़ करना चाते हो तो इस case के अंदर watch डाल दीजे अगर आप normal watch यूज़ करना चाते हो तो इस type को लगा लीजे इसके साथ ये smart watch इतने सारे colors के अंदर available है इस smart watch के build quality overall बहुत ही अच्छी होने वाली है watch case के भी और watch के भी इसाथ IP68 rating भी देखने मिलती है डिस्पली के बात करें तो 1.960s का normal सा display है जिसके quality overall ठीक ठक होने वाली है Bluetooth calling का feature है और इस smart watch के अंदर आप कुछ contact से हो करके भी रख सकते है अगर इसकी battle life की बात करें तो normal use फे 4-5 days के असपास चल जाएगी अगर आप calling feature के साथ use करें तो एक से 2 दिन के असपास चल जाएगी voice assistant का feature भी है healthy related आपको main main trackers के देखने मिलते है जिसकी heart rate monitor है, SP2 है, sleep tracking है इस type के कुछी trackers आपको देखने मिलते है sauce से भी जादा sports mode से जो कि ओरूल बहुत एची बात है इस smart watch के अदर आपको बहुत सारे additional features देखने मिलते है जिसकी इस smart watch के अदर आप अलग-अलग type के QR code store करके रख सकते है और इससाथ inbuilt calculator भी है drink water reminder है, find my phone का feature है और इस watch को use करके आप smartphone के help से कुछ games भी खेल सकते है क्योंकि इस watch के अदर आपको कुछ motion sensors देखने मिलते है और इससाथ virtual reality work out भी आप कर सकते है इससाथ NMC का भी support है लेकिन हो कुछी चीजों के साथ काम करेगा smart features जिसकी smart notification, camera shutter button, weather information, music control इस type की features भी आपको दिखने मिलते है utility features जिसकी timer set करना, alarm set करना, stopwatch लगाना इस type की features भी है बहुत सारे type के watch faces है और इस smartwatch को smartphone के साथ connect करने ले आपको इस app का use करना बढ़ता है इस smartwatch की weight के बात करें तो अगर आप case के साथ watch use करते हैं तो थोड़ा सा ज़्यादा weight होने वाला है अगर आप normal use करते हैं तो 70-80 gram के around इसका weight होने वाला है अब बात कर लेते हैं smartwatch की कुछ best features की जिस वचे से गर आप smartwatch को buy करना चाहते हैं तो consider कर सकते है smartwatch का design और build quality आपको बहुत अच्छी दिखने मिलने वाली है और इस साथ आपको बहुत सारे additional features भी दिखने मिलते हैं मुझे लगता है अगर ये smartwatch 1999 इस price पे launch होती है तो ये smartwatch बहुत अच्छी option होने वाली है फिर भी मेरी suggestion हैगी कि कौनसी भी smartwatch buy करने से फ़ले properly research कीजिए reviews देखिए उसे के बाद buy करना consider कीजिए आप इस smartwatch को check out कर सकते है पिन comment के अंदर link है टिल दर आज की इस वीडियो में इतना है मिलता है ऐसी अगली वीडियो में